हेलो स्टूडेंट, जैसे कि आपको पता है कि एग्ज़ाम का माहौल है सब जगह पे, तो एग्ज़ाम चल रहे हैं। आप वैसे तो सारे सब्जेक्ट की तैयारी कर रहे होंगे, बट साथ में आपको कंप्यूटर भी पढ़ना है, ठीक है। इससे एक क्वेश्चन आता है +1 में, +1 और +2 दोनों में ही आता है कि आपको एक क्वेश्चन लिखना है, जैसे सॉरी क्वेश्चन का आंसर देना है, write an javascript program to show the use of if else if conditional statement। या तो डायरेक्टली आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, जैसे आपको ग्रेडिंग शो करनी है बच्चों की कि अगर इतने परसेंट मार्क्स है तो उसको क्या ग्रेड मिलना चाहिए, या फिर और भी केसेस हैं जिसमें से आपको क्या होगा कि जो ट्रू है उसको एग्जीक्यूट करना है, ठीक है। सो उसके बारे में हम पढ़ेंगे if else if statement के बारे में। सबसे पहले हम इसके डेफिनेशन पे चलते हैं। तो डेफिनेशन में ज़्यादा कुछ नहीं है, सिंपली लिखा है it evaluates the content only if the expression is true from several expressions। अभी मेरी बात बिल्कुल ध्यान से सुनना। कल परसों मैंने एक वीडियो डाला था जिसमें if और if else दोनों स्टेटमेंट को एक्सप्लेन किया है मैंने। अगर आपने उसको नहीं देखा है तो देख लेना मेरे चैनल पे जाके, या फिर मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, उसमें आपने देख लेना है, ठीक है। सो उसमें मैंने बताया था कि if statement में क्या होता है कि if के अंदर आपने जो भी कंडीशन लिखी है अगर वो ट्रू होती है तो if block के अंदर अगर आपने कोई स्टेटमेंट रखा है या फिर रखी है कोई मतलब कोडिंग या टास्क, तो वो उसको एग्जीक्यूट कर देता है, और अगर फॉल्स होता है तो वो कुछ भी नहीं दिखाता है, ठीक है। फिर उसके बाद किया था हमने if और else statement. उसमें क्या होता है कि दोनों में से जो सही होगा उसको वो दिखा देता है। मतलब ज़्यादातर केसेस में हम ऐसे ही करते हैं कि अगर if true है तो if वाला ब्लॉक एग्जीक्यूट होना चाहिए, और अगर if false है तो else वाला पार्ट एग्जीक्यूट होना चाहिए। यानी दोनों में से एक स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होता है if else statement में, ठीक है। और एक बात मैंने ये भी बताई थी तुम लोगों को कि ऐसा जरूरी नहीं है कि अगर if false है तो else ट्रू होगा, ये दोनों भी फॉल्स हो सकते हैं, बट इसको मतलब if else को उसी तरह से बनाया गया है कि अगर if false है तो else को एग्जीक्यूट कर देगा ये, ठीक है, चाहे फिर दोनों ही गलत हो। तो अभी हम बात करें if else if statement की, तो ये भी if else की तरह ही होता है, ठीक है। इसमें भी सबसे ऊपर हम if लिखते हैं और सबसे नीचे हमारे पास आता है else, और उसके बीच में हम क्या कर देते हैं else if else if else if add कर देते हैं, ठीक है। सो इसमें बेसिकली होता क्या है कि if में एक कंडीशन होती है, if else में सिर्फ दो कंडीशन होती है, और जो if else if statement है उसमें हम अपने हिसाब से, मतलब जितनी हमें अगर दो कंडीशन की जरूरत है तो दो डाल देगा, अगर चार की जरूरत है तो चार डालेगा, अगर 10 कंडीशन की जरूरत है तो हम 10 कंडीशन इसमें डाल सकते हैं, ठीक है। सॉरी, फर्स्ट लाइन मैंने गलत बोल दी, दो के लिए तो if else ही चल पड़ेगा, दो से ज्यादा कंडीशन हो तब हम if else if statement का यूज करते हैं। तो थोड़ा सा इसका मतलब हम वो देख लेते हैं फ्लो चार्ट, जिससे थोड़ा आपको आइडिया हो जाएगा। ये देखो, ये हमारे पास if condition है और ये तब ब्लॉक एग्जीक्यूट होगा जब if condition true होगी, ठीक है। फिर उसके बाद मैंने बोला है कि जैसे else पार्ट आता है if else में, या हम दो से ज़्यादा कंडीशन लगाएंगे इसलिए हमें else if लिखना पड़ेगा, ठीक है। सो ये कंडीशन 1 थी, ये कंडीशन 2 है, और अगर कंडीशन 1 फॉल्स हो जाती है और 2 सही है तो इस ब्लॉक को एग्जीक्यूट करेगा। सपोज ये हमारे पास थर्ड कंडीशन है, अगर ऊपर वाली दोनों ही कंडीशन फॉल्स होती है, या इसको सिंपली हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि नेचुरली है, अगर ये फॉल्स है तो ये एग्जीक्यूट होगी और ये फॉल्स, इस यहाँ पे कंडीशन 2 इसलिए लिखा है क्योंकि इसके ऊपर जो है कंडीशन 2 ही है, और ये लूप क्या ये स्टेटमेंट क्या करती है, जो भी सही होगा उसमें से सिर्फ एक ही स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट करती है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा है कंडीशन 2 is false, इसका मतलब है कि कंडीशन 1 भी फॉल्स है, 2 भी फॉल्स है, ओके। तो इसलिए कंडीशन 3 को एग्जीक्यूट कर देगा। और अगर सपोज ये तीनों ही ऊपर वाली फॉल्स है तब क्या करेगा, जो else में हमने लिखा होगा उसको एग्जीक्यूट करता है, ठीक है। ये सारी कंडीशन जब ऊपर वाली फॉल्स हो जाती है, और इसमें भी सेम केस है, जरूरी नहीं है कि मतलब ये लास्ट वाली स्टेटमेंट जो वो सही हो, ठीक है। इसमें क्या है कि अगर ये भी गलत है फिर भी लास्ट वाली स्टेटमेंट को ये एग्जीक्यूट कर देता है, या लास्ट वाले टास्क को ये परफॉर्म कर देता है, ये जो conditional statement है if else if statement. और एक बात और, सपोज कंडीशन 1 फॉल्स है, 2 3 और ये लास्ट वाली, ठीक है, या 2 और 3 रख लो। सपोज हमारे पास 2 भी कंडीशन 2 भी सही है और कंडीशन 3 भी सही है, तो इस केस में ये सिर्फ कंडीशन 2 के स्टेटमेंट को यानी else if का जो फर्स्ट ब्लॉक है उसी को एग्जीक्यूट करेगा, क्योंकि इस स्टेटमेंट का मतलब ही यही है कि जब इसको कोई सही कंडीशन मिल जाती है तो उस ब्लॉक को एग्जीक्यूट कर देगा, उसके आगे जाएगा नहीं, चाहे उसके आगे आप 4 कंडीशन लिखेंगे वो भी ट्रू ही हो, तो ये काम ही नहीं करेगा आगे, ठीक है। जब भी इसको कोई एक स्टेटमेंट सही मिल जाती है ये वहीं स्टॉप हो जाता है, ठीक है। इसका थोड़ा सा फ्लो चार्ट देख ले, सॉरी हाँ फ्लो चार्ट, ये फ्लो चार्ट वो सिंटैक्स था, सॉरी वो सिंटैक्स था, ये फ्लो चार्ट है, ठीक है। सो यहाँ पे देखो ये इफ है और ये कंडीशन लगा, ये कंडीशन 1, अगर ये ट्रू होगी तो क्या होगा, जो हमारे पास स्टेटमेंट 1 है उसको एग्जीक्यूट कर देगा। अगर फॉल्स होगा तो नेक्स्ट else if पे जाएगा, ठीक है। और else if true है तो स्टेटमेंट 2 को एग्जीक्यूट करेगा। यहाँ पे सिर्फ मैंने 3 कंडीशन ली है, ठीक है। सो पहला if हो गया, फिर else if और उसके बाद में हम ये else statement, अगर ये फॉल्स होती है कंडीशन 2 तो लास्ट में जो आपका else पार्ट है उसको ये एग्जीक्यूट कर देता है, ठीक है। यहाँ पे ट्रू में से एक्स्ट्रा लग गया, ये नहीं लगना था यहाँ पे क्योंकि ये else पार्ट है, ठीक है। और ये जरूरी नहीं है कि ये जो आपका else का स्टेटमेंट है वो सही हो, ये इसलिए एग्जीक्यूट होगा क्योंकि ऊपर वाली दोनों कंडीशन फॉल्स है, ठीक है। इसको ध्यान रखना है, ये वाला ट्रू नहीं लिखना है, ये तब लिखना था जब इसके बाद मतलब ये भी else if होता और इसके बाद हमें और else if add करना होता या फिर else add करना होता, ठीक है। सो चलिए आगे हम एग्जाम्पल की बात करते हैं। जैसे मैंने आपको बोला है कि नोटपैड पे जब भी हमें javascript को लिखना है, javascript का कोई कोड लिखना है, तो हम लिखेंगे HTML body और नीचे भी HTML body को हम क्लोज कर देंगे, ठीक है। और यहाँ से हमारा स्क्रिप्ट स्टार्ट होता है, ठीक है। javascript, इसको क्लोज किया, ये HTML भी छूट गया है यार, देख लेना आप इसको, मतलब क्लोजिंग टैग लगाना है यहाँ पे भी, ठीक है। चलो जब नोट्स बनाते हो थोड़ी सी ध्यान नहीं रहता है, ठीक है। सो अभी हम एक कोड करते हैं जिसमें मैंने एक वेरिएबल लिया है बुक, ठीक है। बुक नाम का वेरिएबल है और उसमें ये पूछेगा टेल मी the subject, मुझसे कोई सब्जेक्ट नेम पूछेगा ये कोड जो मैं लिख रहा हूँ, ठीक है। अब if condition देखते हैं हम। If condition में लिखा है if book is equal to is equal to history, अगर आपने जो सब्जेक्ट नेम है वो हिस्ट्री लिखा है तो ये लिख देगा हिस्ट्री बुक, और यहाँ पे बी टैग लगाया है, ये बोल्ड करके देगा आंसर, ठीक है। फिर उसके बाद एक नई कंडीशन लगाई है else if की, और इसमें अगर मैं सब्जेक्ट नेम मैथ लिखता हूँ तो ये मैथ बुक लिखेगा। फिर उसके बाद मैंने नेक्स्ट else if condition में लिखा है, अगर हम इकोनॉमिक्स लिखेंगे तो ये इकोनॉमिक्स बुक लिख देगा, ठीक है। और लास्ट में है else statement, अगर इन तीनों में से हम कोई भी मतलब बुक का नाम नहीं लिखेंगे, सब्जेक्ट का नाम नहीं लिखेंगे, तो ये लास्ट में इसको दिखा देगा अननोन बुक, ठीक है। सो एक कोड ये हो गया और एक और कोड देखते हैं हम, इसी की तरह है वो भी, ये सेम है, सब कुछ आपको पता है यहाँ तक, ठीक है।
यहाँ पे हम मार्क्स लेते हैं। सो यहाँ पे ये लाइन क्या करेगी, variable marks prompt tell me your marks, आपसे आपके मार्क्स पूछेगी, ठीक है। फिर if condition में मैंने लिखा है कि अगर आपके मार्क्स 90 से ज़्यादा हैं और 100 के बराबर या 100 के बीच में है, यानी 90 और 100 के बीच में है, तो आपको ये लिखेगा ए ग्रेड, ठीक है। सेकंड else if मैंने लिखा है अगर आपके मार्क्स 81 से लेके 90 तक हैं तो लिखेगा बी ग्रेड, और अगर आपके मार्क्स 71 से 80 तक हैं तो सी ग्रेड लिखेगा, ठीक है। यहाँ पे 70 लिखा है, यानी 70 लिखिए तब भी नीचे वाला ग्रेड ही आएगा, क्योंकि यहाँ पे लिखा है मैंने 70 से ज्यादा, ठीक है। और यहाँ पे स्मॉलर देन का निशान है, ये ध्यान रखना, नहीं तो कोडिंग गलत हो जाएगी। अगर आपने दोनों तरफ ग्रेटर देन या स्मॉलर देन का निशान लगा दिया तब ये ठीक से एग्जीक्यूट नहीं करेगा आपके कोड को, ठीक है। यहाँ पे ध्यान रखना, यहाँ पे ग्रेटर देन लिखा है मैंने और यहाँ पे स्मॉलर देन। अगर यहाँ पे भी मैं मतलब इक्वल टू का निशान लगा दूं तो अगर आपके 90 मार्क्स हैं तो उसको भी ये ए ग्रेड में दिखाएगा, बट मैंने यहाँ पे लिखा है 90 से ज़्यादा, सो 91 से 100 तक ए ग्रेड दिखाएगा ये, ठीक है। और वैसे तो आप मतलब मैंने यहाँ तक A grade, B grade, C grade और फिर डी ग्रेड यहाँ तक की कोडिंग लिखी है। अगर आप इससे ज़्यादा करना चाहते हो, जैसे ई ग्रेड हो गया या एफ हो गया, कुछ भी, तो आप ज़्यादा कंडीशन लगा सकते हो। इसमें मैंने सिर्फ 3 ग्रेड दिए हैं और लास्ट जो भी होगा मतलब 70 से नीचे या अदर देन 100, ये 100 से ज़्यादा होगा तब भी हमारा ग्रेड जो है वो डी आएगा। हालांकि ये मार्क्स जो है 100 तक ही आना चाहिए, 100 से ज़्यादा नहीं आना चाहिए। बट जैसे मैंने बोला है ना कि ऊपर वाले सारी फॉल्स हो जाती है तब ये लास्ट के else पार्ट को एग्जीक्यूट कर देता है। सो उस केस में भी डी ग्रेड आएगा यहाँ पे। सो अभी मैं बारी बारी में क्या करता हूँ, इन कोड्स को रन करके दिखा देता हूँ आपको। देखो एक एक लाइन आप लोगों को मैंने समझा दी है। अगर मैं इसको एक एक करके टाइप करूंगा तो क्या होगा, टाइम ज़्यादा लगेगा, और टाइम ज़्यादा लगेगा तो आपका टाइम वेस्ट होगा, मेरा कुछ नहीं जाएगा, क्योंकि मैंने जो पढ़ना था वो मैंने पढ़ लिया, ठीक है। अभी मेरा काम है तुम लोगों को समझाना ताकि आप एग्जाम में अच्छे मार्क्स ले पाओ, ठीक है। ये कोडिंग समझ ली आप लोगों ने। HTML body script ये पूछेगा टेल मी सब्जेक्ट और ये, ठीक है। सो मैं इसको एग्जीक्यूट कर रहा हूँ।
ये लो, टेल मी your subject. अब देखो मैं कुछ भी हिंदी टाइप कर देता हूँ, हिंदी कर रहा हूँ टाइप, तो ये बोलेगा अननोन बुक। ये देखो इसने बोला अननोन बुक, क्योंकि ऊपर जो हमने केस डिफाइन किए उनमें से कोई भी मैच नहीं कर रहा है, कोई भी कंडीशन मैच नहीं कर रही, इसलिए इसने इसको दिखाया। अब जो जो मैंने लिखे हैं उन सब्जेक्ट को मैं डालूं तो उनके नाम लिख देगा। जैसे मैं लिख रहा हूँ मैथ्स, तो ये लिख देगा मैथ्स बुक। अगर हिस्ट्री लिखूं तो ये हिस्ट्री भी बता देगा, और अगर मैं इकोनॉमिक्स लिखूं तो उसको भी दिखा देगा, ठीक है। और यहाँ पे जरूरी नहीं हिंदी, जैसे आप गलती से इस तरह से कुछ भी टाइप कर देते हैं तब भी ये जो लास्ट में है उसी को दिखाएगा, ठीक है, अननोन बुक। क्लियर है? सो अभी हम नेक्स्ट कोड को देखते हैं जो ग्रेडिंग वाला है, ठीक है। यहाँ से इसको उठाया, यहाँ पे कर दिया पेस्ट, ठीक है। एक बार फिर से देख लो, ये आपके मार्क्स पूछेगा। अगर आपके नंबर 91 से 100 तक हैं तो ए ग्रेड बताएगा, 81 से 90 के बीच में बी ग्रेड, 71 से 80 तक सी ग्रेड, और उसके बाद यानी 100 से ज़्यादा डालोगे तब भी डी ग्रेड दिखाएगा, और 70 डालेंगे, 70 हाँ इससे कम ही तब भी डी ग्रेड ही दिखाएगा, ये 70 पे भी डी ग्रेड ही दिखाएगा, ठीक है। सो इसको हम एग्जीक्यूट कर देते हैं। अब देखो पहले हमसे क्या पूछ रहा था सब्जेक्ट, अभी हमसे मार्क्स पूछेगा। तो जैसे मैं लिखता हूँ 55, तो ये 70 से कम है, इसलिए ये क्या डालेगा डी ग्रेड। और मैंने बोला था कि अगर सारी कंडीशन फॉल्स होती हैं तब भी ये लास्ट वाली स्टेटमेंट को एग्जीक्यूट कर देता है, चाहे वो भी गलत ही हो। अब आपको पता है कि मार्क्स आपको 100 से मिलने हैं और यहाँ पे मैं 101 मार्क्स डाल देता हूँ, तो ऐसा तो हो नहीं सकता। तो इस केस में भी ये क्या करेगा, ग्रेड डी दिखा देगा। ये देखो डी ग्रेड, ठीक है। अब आप देखो 80 डालोगे ना तो कौन सा ग्रेड दिखाएगा ये, I think सी आना चाहिए। ये देखो हाँ सी ग्रेड। और जैसे किसी का एक नंबर ज़्यादा आया तो ये बी ग्रेड दिखा देगा। क्या देखो ग्रेड बी, 99, 95 कुछ भी डालो, जैसे 95 डाला तो ए ग्रेड दिखाएगा, ठीक है।
सो क्लियर है आपको else if statement क्या होता है? बहुत सारी कंडीशन है if else की तरह, बड़ी सारी कंडीशन होती है और इनमें जो कंडीशन सही होती है वो उसको एग्जीक्यूट कर देता है। और एक बार फिर से सपोज यहाँ पे 5 कंडीशन है टोटल और लास्ट में else लिखा है और हमारा 2 3 4 नीचे तक 5 तक कंडीशन है सारी ट्रू है, तब भी ये क्या करेगा, सिर्फ कंडीशन 2 को एग्जीक्यूट करेगा, बाकियों को नहीं। बाकी भी चाहे सही हो, जहां पे इसको सही कंडीशन मिल जाती है उस ब्लॉक को एग्जीक्यूट करेगा, बाकी नहीं दिखाता है कुछ भी, ठीक है। चलो ठीक है फिर गाइस, ध्यान से पढ़ लेना, एग्जाम में आता है ये क्वेश्चन, ठीक है। कुछ पूछना होगा तो कमेंट में लिख देना। Okay, thank you.